नमस्कार दोस्तों, anoop study zone में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग द्विगु समास के बारे में पढ़ेंगे। द्विगु समास जो है, मैंने पहली क्लास में बताया था कि द्विगु समास जो है कर्मधारय समास का ही जो है एक भेद होता है। अगर आपने पहला क्लास नहीं देखा है या जो अन्य समास के, के जो है भाग नहीं देखे हैं तो उसका जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उसको एक बार जरूर देख लीजिएगा। द्विगु समास को मैंने बताया था कि जो है या कर्मधारय कर्मधारय भाग का जो है कर्मधारय समास का ही एक भेद होता है। इसको द्विगु कर्मधारय भी कहते हैं। इसमें होता क्या है कि जो कर्मधारय, जिस कर्मधारय समास में पहला पद जो है संख्यावाचक विशेषण हो जाता है और उसके साथ ही जो है समस्त पद से जो पूरा पद बनता है उस पूरे पद से समाहार या एक प्रकार से बोलते बोलने समूह का जो है बोध हो तो वहां पे जो है द्विगु समास होता है। पहला पद जो होता है क्या होता है, संख्यावाचक विशेषण हो जाता है जो पूर्व पद होता है, और समस्त पद से समाहार का बोध होता है। ठीक, पहला पद संख्यावाचक विशेषण और समस्त पद से समाहार या समूह का बोध हो, वहां पर जो है द्विगु समास होता है। ठीक है, इसमें जो है दूसरा पद प्रधान होता है। दूसरा प्रधान पद प्रधान कैसे हुआ, क्योंकि यहाँ पे जैसे उदाहरण पे हम लोग देखेंगे चौराहा, तो यहाँ पे राह जो कितने हैं चार, बात किसकी हो रही है राह की, यानी यहाँ पे राह प्रधान है, इसलिए यहाँ पे जो है दूसरा पद जो है या उत्तर पद प्रधान होता है। ठीक है, अब उदाहरण हम लोग देखेंगे तो उदाहरण जो है पहला चौराहा, चौराहा का जब विग्रह करेंगे तो क्या होगा, चार राहों का समाहार। उसी प्रकार दोपहर, दोपहरों का समाहार। पंचरत्न, पांच रत्नों का समाहार। अब इसको तो समझना एकदम आसान था कि पहला जो है शब्द जो है संख्यावाचक विशेषण आ जाए और सम, उससे जो है सम, समाहार या समूह का बोध हो, वहां पे जो है द्विगु समास होता है। लेकिन अब इसमें जो समझने सम, समझने वाली चीज है, जो जहां पे जैसे गलतियां होती हैं उस चीज को हम लोग समझेंगे। बाकी वो तो एकदम आसान है, वहां पे पहचानना इसको सब सबसे ज्यादा आसान यही द्विगु समास ही है। अब इन उदाहरणों से हम लोग देखते हैं दसानन और चतुर्भुज। दसानन में क्या होगा, दसानन का विग्रह करेंगे, दस आनन का समाहार।
इस प्रकार यहाँ पे जो हो गया द्विगु समास हो गया। लेकिन हम लोग जानते हैं दशानन किसकी संज्ञा है? रावण की। और हमने बताया था कि जब दो पद मिलके किसी तीसरे की ओर संकेत करते हैं तो वहां पे कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि समास होता है। तो इस प्रकार यहाँ पे बहुव्रीहि समास भी है। अब अगर ऑप्शन में द्विगु हो बहुव्रीहि तो हमेशा वरीयता किसको देंगे? बहुव्रीहि को। ठीक है। अब चतुर्भुज का क्या होता है? चतुर्भुज का इसी प्रकार हो जाएगा, चार भुजाओं का समाहार, उस तो उस प्रकार द्विगु। लेकिन चतुर्भुज का जो है अर्थ होता है विष्णु भगवान का, इस, इसकी जो संज्ञा विष्णु भगवान की संज्ञा चतुर्भुज है, तो वहां पे जो है बहुव्रीहि समास हो जाएगा। हालांकि रावण के जो है दस सर थे नहीं, यहाँ पे जो पहले की संज्ञाएं हैं, दशानन का जो अर्थ होता है कि बहुत ही बुद्धिमान, उसी प्रकार चतुर्भुज का जो है अर्थ होता है कि बहुत ही शक्तिशाली, तो उसको दस सर नहीं था, हिंदी में संज्ञाएं दे दी गई हैं, लेकिन बाद में प्रचलन होते होते उसको जो है रावण को दस सर लगा दिया गया। ठीक है। अब यहाँ पे जो एक चीज और समझने वाली बात है कि प्रश्न जो है एग्जाम में दो तरीके से पूछता है। पहला प्रश्न, पहला तरीका यही होगा कि दे देगा कि चतुर्भुज इसमें कौन सा समास है, तब वहां पे अगर ऑप्शन में द्विगु बस है बहुव्रीहि नहीं है तो द्विगु समास चुन लेंगे, और अगर चतुर्भुज देके ऑप्शन में द्विगु और बहुव्रीहि दोनों दे रखा है तब वहां पे बहुव्रीहि चुनेंगे। लेकिन एक टाइप प्रश्न क्या होता है, पूरा वाक्य दिया होता है और पूरा वाक्य देके उसमें जो है रेखांकित कर देता है और शब्द को रेखांकित कर देता है, उसके बाद पूछता है कि इस रेखांकित शब्द में कौन सा समास है। जैसे मैं जो है चतुर्भुज का ही उदाहरण ले लेता हूं, दो शब्द जैसे है एक, मैं चतुर्भुज के प्रश्न आसानी से हल कर लेता हूं, और एक वाक्य दिया है मेरे घर के पास चतुर्भुज का मंदिर है।
ठीक है, और इसमें क्या है, यहाँ पे रेखांकित कर दिया और पूछ लिया रेखांकित शब्द में कौन सा समास है। अब अगर ऐसा प्रश्न पूछ लिया तब वहां पे हम लोग वाक्य के आधार पर उसको जो है समझेंगे कि यहाँ पे दिया है कि मैं चतुर्भुज के प्रश्न आसानी से हल कर लेता हूँ, तो यहाँ पे आपको वाक्य से ही समझ में आ जा रहा है कि यहाँ पे वो विष्णु भगवान की बात नहीं कर रहा है। तब अगर वहाँ पे द्विगु और बहुव्रीहि दोनों ऑप्शन में है तो भी बहुव्रीहि को नहीं चुनेंगे, चतुर्भुज में जो है द्विगु समास को ही चुनेंगे। अब अगर यही पे दे दिया कि मेरे घर के पास चतुर्भुज का मंदिर है, तो अब यहाँ पे मंदिर विष्णु भगवान की बात हो रही है, तब यहाँ पर जो है बहुव्रीहि समास को चुन, जो है बहुव्रीहि समास को चुनेंगे। तो द्विगु समास उम्मीद है कि जो है आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे जो भी मैं अन्य वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।